Hello friends, NILIMACREATION में आपका फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपको ये बहुत ही प्यारा सा door mat के design बनाना बताऊंगी। इसे मैं आज आपको 32 फंदे से बनाना बताऊंगी। 32 फंदे में अगर आप इसे ऊन से बनाएंगे तो ये टेबल मैट की तरह तैयार होगा, जैसे कि आप देख रहे हैं। और अगर आप इसे पुरानी चुन्नी या साड़ी से बनाएंगे तो ये door mat की तरह आपका ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस design को सीखने के लिए प्लीज इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, जरूर एक बार ट्राई करिएगा। और साथ ही मेरे फेसबुक पेज नीलिमा फैमिली को भी आप लोग फॉलो करिएगा, क्योंकि वहाँ पे भी मैं बहुत सारे डिजाइन अपलोड कर रही हूँ आजकल, तो वहाँ पे भी आप हम लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देख लेते हैं ये design कैसे बना है। तो सबसे पहले यही दो सेम कलर से ही बनाना बता रही हूँ मैं आपको। तो ये 16 फंदे हम लोग ये ग्रीन कलर से और 16 फंदे ब्लैक कलर से ले लेंगे। तो आपको जिस भी तरीके से फंदे लेने आते हो आप ले सकते हैं। देखिए मैं इस तरह से फंदे लेना बता रही हूँ आपको। इस तरह से एक नोट लेंगे और इस तरह से उंगली में फंसाएंगे और इधर वाला जो धागा है उसे ऐसे पे लपेट देंगे।
ऐसे ही सारे फंदे ले लेते हैं। ये देखिए, ये इजी लगता है मुझे इस तरह से फंदे लेना, तो मैं ऐसे ही फंदे ले लेती हूँ।
तो बाकी फंदे जो 16 फंदे हैं उसे ब्लैक कलर से ले लेते हैं। बहुत ही आसान सा design है, आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें 32 फंदा ले लिए हैं। अब देखिए एक बार यहाँ से बिनते हुए यहाँ पे चले जाएंगे। तो जहाँ पे जो जैसा कलर है उसे बिन लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक के फंदे बिन लिए। अब इसे एक बार इसके साथ इस तरह से लपेट लेते हैं। इसके बाद ग्रीन वाला बीन लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, बिनते हुए आगे इस साइड में सारे फंदा बिन लेंगे। ये देखिए, अब यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, ये दो फंदा का एक कर देंगे इस तरह से। ये देखिए, ग्रीन में हम लोगों का सोलह फंदा था तो अब यहाँ पंद्रह हो गया। अब यहाँ से हम लोग इस ग्रीन वाला चौदह फंदा बिनते हैं पहले। तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, ये चौदह। ये देखिए चौदह फंदे बिन लिए। अब ये जो एक ग्रीन कलर का रह गया, इसे भी हम लोग ब्लैक कलर से बिनेंगे। तो ये ब्लैक कलर वाला जो धागा है उसे अच्छे से खींच लेंगे और इसे एक बार इस तरह से लपेट लेते हैं और यहाँ पे इसे बिन लेते हैं इस तरह से। ये देखिए इस तरह से देखिए ग्रीन वाला एक यहाँ पे कम हो गया और एक यहाँ पे कम हो गया। अब देखिए इधर जो ब्लैक वाले हैं उन्हें ब्लैक कलर से बिनते हुए जाएंगे एकदम अंत में, और अंत में हम लोग यहाँ से दो फंदा बिना बुने छोड़ेंगे, तो वहाँ तक बिन लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बिनते हुए आगे इस साइड में यहाँ पे ये दो फंदा छोड़ दे रहे हैं, यहीं से धागा पलट दे रहे हैं। इस साइड से जहाँ पे जो जैसा कलर है उसे बिनते हुए एकदम यहाँ तक बिन लेंगे। फ्रेंड्स आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और एक बार ट्राई करिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, बिन लिए ब्लैक वाले धागे से। अब यहाँ पे कलर चेंज हो रहा है, अब इसे पीछे कर देंगे और ये ग्रीन वाला धागा सामने ले आएंगे इस तरह से। हर बार ऐसे ही करना है, ये इसका सीधा साइड बनेगा इसलिए धागे को पीछे ले जाएंगे और यहाँ दोनों को इस तरह से एक बार लपेट करके धागा सामने ला करके बीनेंगे। अगर इस इस साइड में ला करके बिनिएगा तो फिर वो फिनिशिंग नहीं आएगा, बहुत ही ख़राब लगेगा देखने में। तो उस पीछे के साइड में इस तरह से आपको लपेटना होगा एक बार।
ये देखिए फ्रेंड्स, आगे बिनते हुए इसके ऊपरी साइड में फिर से सेम करेंगे जैसे पहले लाइन में किया। अभी यहाँ पे दो फंदा का एक करेंगे यहाँ पे, फिर ये ग्रीन वाले सबको बिनेंगे और एक फंदा यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे। हर बार हर लाइन में ये ग्रीन वाला दो फंदा कमता जाएगा। फ्रेंड्स आगे यहाँ पे बिनते हुए ये एक फंदा जो ग्रीन का है उसे ब्लैक कलर से बिनेंगे, जैसे पहले लाइन में किए थे घटाते समय वैसे ही। तो ये देखिए यहाँ पे भी इस तरह से कर ले रहे हैं। फिर से ब्लैक वाले सबको बिनते हुए जाएंगे और फिर से यहाँ पे दो फंदा छोड़ेंगे बिना बुने, तो वहाँ तक बिन लेते हैं। ये देखिए आ गए, ये दो फंदा छोड़ देते हैं, इसे धागा को पलट देते हैं। अब सीधी साइड से वापस बिनते हुए सबको यहाँ पे कर लेंगे जहाँ पे जो जैसा कलर है। ये देखिए फ्रेंड्स बिनते हुए आ गए इसके ऊपरी साइड में। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से दो फंदा का एक कर देंगे और यहाँ पे ग्रीन वाला फंदा को ब्लैक कलर में बदल देंगे और इधर से दो दो फंदा छोड़ते जाएंगे। सेम प्रोसेस को करते जाएंगे। इसी तरह से दो दो फंदा छोड़ते हुए सोलह फंदे तक छोड़ देना है और इधर में ये धीरे धीरे ये ग्रीन वाले सारे फंदे खत्म हो जाएंगे। तो इतना कर लेते हैं, लास्ट में कैसा आ रहा है उसके वहाँ पे दिखा दूंगी। तो ये सेम प्रोसेस ऐसे कर लेते हैं, उसके आगे आपको बताते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स बिनते हुए यहाँ तक बिन लिए। अब ये देखिए दो फंदा ही ग्रीन का बचा हुआ है, तो अब इन दोनों का एक कर देंगे और साथ में कलर भी कन्वर्ट करना है तो ब्लैक कलर से ही इसे बिन देंगे इस तरह से। ये देखिए अब यहाँ से बाकियों को ब्लैक कलर से ही बिनते हुए जाएंगे और सोलहवां फंदा बिना बुने छोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ अभी चौदह फंदे तक छूटा हुआ है, इन दोनों को छोड़ देते हैं, बाकी बिन लेते हैं इस तरह से। ये देखिए इन दोनों को छोड़ देते हैं, इसे धागा को पलट देते हैं। इस साइड से वापस बिन के यहाँ तक कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स बिनते हुए आगे इसके ऊपरी साइड में। अब देखिए फ्रेंड्स अब जैसा डिजाइन में है ये देखिए ये यहाँ पे प्लेन टाइप का बना हुआ है, बनने के बाद ये प्लेन जैसा बना हुआ है घटने के बाद। तो अब यहाँ वही प्लेन वाला पैटर्न डालना है इसमें। तो देखिए यहाँ से कोई फंदा बढ़ाएंगे घटाएंगे नहीं, जहाँ पे जो जैसा है वैसे ही रहने देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये ये इधर ये सोलह फंदे थे और इधर में ये देखिए आठ फंदे हैं। तो इन आठों को बीन लेते हैं। देखिए चार और चार अभी ये बिने हुए हैं। तो ये आठों को पहले बीन लेते हैं इस तरह से। और ये जो सोलह फंदे हैं उनमें से दो फंदा को साथ में लेकर के बीन देना है। तो यहाँ काफ़ी गैप लग रहा है, उनमें पता नहीं चलेगा, लेकिन आप साड़ी से बनाइएगा तो काफ़ी ज़्यादा गैप लगेगा। तो यहाँ बीच में से कोई एक फंदा उठा करके इन दोनों को साथ में लेकर के बीन दीजिएगा और साथ में ये एक को बीन लीजिएगा। यहीं से धागा पलट दीजिएगा। इस साइड में चौदह फंदे रह गए। इस साइड में सबको बीनते हुए यहाँ तक कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बीनते हुए आगे इसके ऊपरी साइड में फिर से सेम प्रोसेस करेंगे। यहाँ पे देखिए पहले आठ फंदा था, अब यहाँ दस हो गया होगा। देखिए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। देखिए अब इन दसों को पहले बीन लेंगे, फिर ये दोनों को साथ में लेकर के बीन देंगे। पहले हम लोग दो दो फंदा छोड़ रहे थे, अब हम लोग साथ में लेकर के बीनते जा रहे हैं। ये देखिए, और यहाँ पे सिंपल सिंपल बना रहे, कोई फंदा बढ़ा घटा नहीं रहे हैं। ये देखिए यहाँ आ गए, यहाँ काफ़ी गैप है, बीच में से एक फंदा उठा लेंगे और इन दोनों को साथ में लेकर के बीन देंगे, जिससे गैप भी भर जाएगा और फंदा भी नहीं बढ़ेगा। इसके बाद वाला ये इसे बीनेंगे, यहीं से धागा पलट देंगे, इस साइड से वापस बीन लेंगे यहाँ तक। ऐसे ही फ्रेंड्स इधर में जितने फंदे हैं दो दो फंदा साथ में लेकर के बीनते जाएंगे। तो जिस तरह इधर में जितने लाइन बने हैं आठ लाइन, तो इधर में भी आठ लाइन और बनेगा। तो इतना कर लेते हैं, उसके आगे आपको बताते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स बीनते हुए यहाँ तक बीन लिए। यहाँ पे देखिए अंत में सिर्फ ये दो फंदा रह गया है। तो अब देखिए ये लाइन जो बनाएंगे अभी हम, वो इस कली का लास्ट लाइन है, लेकिन दूसरी कली का ये फर्स्ट लाइन ही बनने वाला है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि क्या करना है हम लोगों को। यहाँ पे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो बीच में सर्कल हो आता है वो कम आए, इसलिए हम यहाँ पे एक ट्रिक करेंगे। तो देखिए यहीं से हम लोग इसका दूसरा कली का शुरुआत करने वाले हैं। तो हम लोग देखिए, हम लोग शुरुआत में बत्तीस फंदा लिए थे, तो अभी यहाँ पे हम लोगों का ये चौबीस फंदा है। देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो अठारह, दो बीस, दो बाईस, दो चौबीस। और बाकी बचे जो आठ फंदे हैं वो हम लोग यहाँ पे घटा दिए थे। तो अब हम लोग इस लाइन में क्या करेंगे, देखिए जो आठ फंदे घटा लिए हैं उसे हम लोग यहाँ पे एक साथ हम लोग ले लेंगे। तो इस तरह से फंदे डाल लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये देखिए आठ। अभी हमारे कांटे पे फिर से बत्तीस फंदा हो गया है। अब इस लाइन में हम लोग देखिए क्या करेंगे। हम लोग जैसे शुरुआत में सोलह सोलह फंदे लिए थे तो उसी तरह से हम लोगों को सोलह सोलह फंदे इसमें डिवाइड करने होंगे। तो ऊपर के जो ब्लैक वाले हैं उसे सोलह फंदे बिन लेते हैं। ये जो लाइन बना रहे हैं ये पहला कली का लास्ट लाइन है और दूसरा कली का फर्स्ट लाइन बन रहा है। ये देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये आठ। देखिए अब इधर से और आठ फंदे बिन लेते हैं। नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये तेरह, चौदह, ये पंद्रह, ये सोलह। ये देखिए सोलह फंदे बिन लिए। अब बाकी बचे सोलह फंदे जो हैं उसे ग्रीन कलर से हम लोग यहाँ बीनेंगे। तो आप यहाँ चाहे तो इस धागे को कट कर दे, या फिर आप कट करके यहाँ से जोड़ ले, या फिर इस तरह से आप खींच करके भी लगा सकते हैं। अगर ऊन से बनाएंगे तो ज़्यादा गैप नहीं दिखेगा, लेकिन साड़ी से अगर आप इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा ये गैप दिखेगा। तो वहाँ पर आप क्या करिएगा, यहाँ पर धागा को कट कर दीजिएगा और फिर से नया से यहाँ से धागा जोड़ लीजिएगा। तो इस तरह से अभी हम फिलहाल अभी यहाँ से खींच करके ले ले रहे हैं, बाद में इसे कट करके सुई की मदद से इसे छुपा देंगे, इसमें मर्ज कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ से सोलह फंदे ग्रीन कलर से बिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, चौदह। यहाँ देखिए काफ़ी गैप है, बीच में से कोई फंदा उठा लेंगे। पंद्रह, ये सोलह। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए फिर से हमारे कांटे पे बत्तीस फंदा हो गया दोनों कलर से। इस सीधी साइड से वापस बिन लेते हैं वहाँ तक, ऊपर तक।
ये देखिए फ्रेंड्स, बिनते हुए आगे इसके ऊपरी साइड में। फिर से देखिए, जैसा पहला लाइन था बिल्कुल वैसे मिल गया। फिर से यहाँ पे हम हम दो फंदा का एक करेंगे। इस बार देखिए ब्लैक वाला ऊपर आ गया है, पहले ग्रीन था। यहाँ पे ये देखिए दो का एक कर देंगे, बाकी को बिनेंगे ब्लैक कलर से और यहाँ पे एक फंदा कन्वर्ट करेंगे। जैसे पहला कली बनाए हैं बिल्कुल वैसे ही इसकी सारी कली को बनानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, आगे बिनते हुए यहाँ पे ये एक फंदा को यहाँ पे कन्वर्ट कर लिए। ये देखिए बाकियों को बिनते जाएंगे, फिर से यहाँ दो फंदा बिना बुने छोड़ेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बिनते हुए अंत में आ गए, दो फंदा छोड़ देते हैं, यहीं से धागा पलट देते हैं, सीधे साइड से वापस बिन लेंगे। जैसा ये बनाए वैसे इसकी सारी कली को बनाना है सेम प्रोसेस के साथ। इसी तरह से फिर से ये एकदम कम आ जाएगा। यहाँ पे आठ लाइन बनना है तो आठ लाइन फिर से बन जाएगा। और इधर से जैसे जैसे ये वाला किए हैं वैसे ही इसकी सारी कली को बना लेना है। अगर उसे आप बनाते जाएंगे गोलाई में तो पूरा इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा, बन के तैयार हो जाएगा। इसमें भी देखिए धागा खींच खींच के इस तरह से लिए हैं तो इस तरह से ये दिख रहा है। ये देखिए इसी तरह से इसकी सारी कली को कंप्लीट कर लेना है और अंत में सारे फंदे बंद करके सुई धागे से सिलाई कर लेना है। यहाँ पे फंदे बंद करना अगर आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो कमेंट करिएगा, मैं किसी वीडियो में आपको फंदे बंद करना भी बता दूंगी।